Hello guys, welcome to this YouTube channel. और मैं यहाँ पर आप सभी को एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ कि जो हमारी न्यू टैक्स रिजीम है वो किस तरीके की है। और आपने हेडलाइंस में देख लिया होगा कि किसी भी तरीके का INCOME TAX आपको 7 लाख की इनकम पर नहीं देना है। ये एक्चुअल में है क्या? आप एक तरफ देख रहे होंगे कि जो INCOME TAX SLAB है उसमें तो मेंशन कर रखा है कि सर 3 से 6 लाख के बीच में आपको इतना देना है, और यहाँ पर आप बोल रहे हैं कि 7 लाख पर कोई INCOME TAX नहीं है। तो ये किस तरीके से कैलकुलेशन होगी वो डाउट मैं यहाँ पर आपका दूर करने वाला हूँ। तो पहले आप ये देख सकते हैं ये हमारा न्यू INCOME TAX SLAB है। अब आप यहाँ पर देखें कि 0 टू 3 लैक्स के बीच में कोई भी इनकम नहीं है, मतलब अब केवल 5 SLAB है, पहले ये 6 हुआ करते थे। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि एक 5% का है, एक 10% का है, एक 15 का है और एक 20 का है और एक ये 30% का यहाँ पर रखा गया है। तो मतलब 3 लाख रुपए तक इन्होंने यहाँ पर नील रखा है। उसके बाद में 3 से 6 के बाद में ये है आपका 5% और 6 से 9 लाख की इनकम है तो उस पर 10% है, और 9 से 12 है तो 15% है, और 12 से 15 है तो 20% है, और 15 लाख से ऊपर है ये आपका है 30%। ठीक है, अब गाइस जो कैलकुलेशन आ रही है 7 लाख रुपए अगर आप एक साल में अर्न करते हो तो क्या आपको टैक्स देना होगा या नहीं देना होगा? स्टेटमेंट में तो आपने पढ़ लिया होगा कि कोई टैक्स नहीं देना होगा, तो वो कैलकुलेशन कैसी है, क्या रिबेट है 87A के अंतर्गत, वो चीज मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आप देखो, अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूं तो आप ये देखते थे कि 5 लाख अंडर सेक्शन 87A है, उसके अंतर्गत आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होता क्योंकि 12,500 आपका टैक्स बनता था और उसकी आपको रिबेट मिल जाती थी। वो किस तरीके से, जैसे अगर आपने 5 लाख रुपए कमाए तो 0 से 2.5 लाख, ये मैं आपको लास्ट ईयर पिछले साल का बता रहा हूँ, तो 2.5 लाख पर आपका एग्जेम्प्ट है, तो यहाँ पर कितना अमाउंट बचा, केवल 2.5 लाख आपकी टैक्सेबल इनकम हो गई। और इसके अंतर्गत आप आएंगे इस वाले SLAB में, 2.5 से 5 लाख वाले SLAB में आ जाएंगे, तो इस 2.5 लाख के ऊपर आपका लगेगा 5%, जो आपका बनेगा 12,500 रुपए। अब 12,500 आपका अंडर सेक्शन 87 के अंतर्गत जो है ये आपका रिबेट मिल जाता था, इतनी आपको छूट मिल जाती थी। अब देखो, आप अगर इनकम कमा रहे हो यहाँ पर 7 लाख रुपए, ठीक है, तो 7 लाख में अब आप यहाँ पर आ जाओ, 3 लाख तक नील है, तो 3 लाख तो आप यहाँ पर ऐसे निकाल दो, तो अब आपकी जो टैक्सेबल इनकम बचेगी वो कितनी बचेगी, ये बचेगी आपकी 4 लाख रुपए, ठीक है, 4 लाख आपकी बचेगी। अब आप यहाँ पर देखो कि 3 से 6 लाख के बीच में आपका 5% है, तो आप यहाँ देखो कि जो 3 लाख रुपए है ये आपका जाएगा 5% की रेट पर, ठीक है, और जो बचेगा 1 लाख रुपए वो आपका किस पर जाएगा, ये जाएगा 10% पर। तो 3 लाख रुपए अगर आप 5% के हिसाब से निकालोगे तो ये निकल कर आएगा आपका टैक्स जो है 15,000 रुपए का। अब आप 1 लाख रुपए 10% के रेट से निकालोगे तो ये आपका निकल कर आएगा 10,000, ठीक है। आप इन दोनों को ऐड कर दोगे ये कितना हो जाएगा 25,000। तो क्या आपको ये टैक्स देना है? आपको ये टैक्स नहीं देना है, क्योंकि अभी गाइस जो 87A है वो अपडेट होगा और उसके अंतर्गत आपको फुल रिबेट यहाँ पर मिलेगा। तो ये हम कह सकते हैं कि 7 लाख की इनकम पर आपको अब कोई भी टैक्स नहीं देना है। ओके, जैसे पहले हुआ करता था पाँच लाख की इनकम पर, SLAB में तो मेंशन कर रखा था कि ढाई से पाँच लाख है तो पाँच परसेंट है, लेकिन एट्टी सेवन ए ये हथियार यहाँ पर काम कर जाता है और इसके अंतर्गत जो है आपको रिबेट मिलती है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी होगी और ये कैलकुलेशन के थ्रू आप यहाँ पर समझ गए होंगे। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और कुछ और भी चीज़ें हैं जो मैं आपको यहाँ पर और भी बता रहा हूँ, वो आपका क्या है, आपने गाइस यहाँ पर देख लिया होगा कि जो हाईएस्ट सरचार्ज है, हाईएस्ट सरचार्ज वो आपका हुआ करता था पहले 37%, ठीक है। अब इसको अपडेट क्या कर दिया गया है, ये अब आपका जो नया वाला है वो आपका हो गया है 25%, ठीक है। तो ये एक मेजर यहाँ पर चेंज हुआ है। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आप सभी के बीच में सर्कुलेट करना चाह रहा था। कम टाइम में आप सभी को सारी चीज़ बता दी है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के बीच में, ताकि उनके मन में भी इस तरीके का कोई डाउट ना रहे कि ये 7 लाख वाला एक्चुअल फंडा है क्या और किस तरीके से ये काम कर रहा है। Thank you so much guys, आगे हम फिर मिलेंगे। अगर कोई और डाउट आता है आपका तो प्लीज़ कमेंट जरूर करेगा, मैं सारे डाउट्स आपके क्लियर करूंगा जो भी INCOME TAX से रिलेटेड होंगे। Thank you so much guys, have a good day to all of you once again, we will meet in the next video.